एक छोटे से गांव में एक चतुर मेढक रहता था, जिसका नाम मोहन था। मोहन बहुत ही समझदार और हमेशा गांव की समस्याओं का हल निकालने में मदद करता था। गांव के लोग मोहन की सलाह मानते थे और उसकी बहुत इज्जत करते थे। एक दिन गांव में सूखा पड़ गया। तालाब सूखने लगा और पानी की कमी हो गई। गांव के लोग चिंतित थे और समझ नहीं पा रहे थे कि क्या किया जाए। मोहन ने सोचा कि इस समस्या का हल निकालना होगा। वह गांव के लोगों को इकट्ठा करके बोला, हमें तालाब की मरम्मत करनी होगी और पानी का एक नया स्रोत ढूंढना होगा, लेकिन हमें इसके लिए एक योजना बनानी होगी। गांव के लोग मोहन की बातों को सुनकर उत्सुक हो गए। मोहन ने बताया कि उसे एक पुरानी किताब में एक प्राचीन पानी की सुरंग के बारे में जानकारी मिली है जो गांव के पास से गुजरती थी। गांव वालों ने मोहन की बात मानते हुए सुरंग की खोज में जुट गए। थोड़ी मेहनत और खुदाई के बाद उन्हें सुरंग मिल गई। सुरंग से निकलता पानी साफ और ताज़ा था। गांव वालों ने खुशी से उसे तालाब में भरना शुरू कर दिया। पानी का स्रोत मिल जाने से गांव में खुशहाली लौट आई। गांव के लोग मोहन को धन्यवाद देने लगे। मोहन ने कहा, समस्या बड़ी हो या छोटी, एक अच्छा और धैर्यवान विचार ही समाधान की कुंजी होता है। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि समस्या चाहे कितनी भी बड़ी क्यों न हो, सही सोच और योजना से उसका समाधान निकाला जा सकता है। धैर्य और बुद्धिमत्ता से कोई भी चुनौती पार की जा सकती है।